ओके, तो इस वीडियो में हम जल्दी से वायरस के बारे में डिस्कवर करेंगे बहुत जल्दी जल्दी से, सही है। तो इसके 20 टू 300 नैनोमीटर इसका साइज़ होता है और ये नॉन लिविंग थिंग है, यानी नॉन सेल्यूलर और एसेल्यूलर है। ऐसा क्यों है? क्योंकि ये कोई ऐसा काम नहीं कर सकता जो एक लिविंग थिंग करती है अदर देन रिप्रोड्यूस। ये रिप्रोडक्शन करता है, ठीक है ना, वो भी कैसे करता है वो हम जानेंगे, ठीक है। और प्रोटीन कोट होता है, इसके पास तीन चीज़ें होती है बेसिकली। प्रोटीन कोट होता है जिसको हम कैस्पिड कहते हैं, सॉरी कैप्सिड कहते हैं, और जो दूसरी चीज़ है ये न्यूक्लिक एसिड कोर होता है। इसके पास या तो डीएनए होगा या फिर आरएनए होगा, जो बिल्कुल बीच में आपको डायग्राम में विजिबल होगा, ठीक है। और आप रियल लाइफ में भी देख सकते हो कि ये किस तरीके से वायरस दिखता है। प्लस आपको पता है कि कोविड नाइन्टीन एक पैंडमिक था, जो कोरोना वायरस बेसिकली इस वायरस का नेम था, तो वो भी इस तरह ही दिखता था, ठीक है। तो आपने you must be familiar with COVID nineteen, तो ये वो ही है बिल्कुल सारा, ठीक है। तो इसका स्ट्रक्चर और मज़ीद देखते हैं। Replicate inside host cells only. जो होस्ट सेल होता है हमारे पास, यानी ये किसी और सेल में घुस कर फिर उसके अंदर रेप्लिकेट करता है। इसके पास एबिलिटी नहीं है कि ये खुद से रेप्लिकेट करे जब तक ये किसी और होस्ट सेल में नहीं जाता, ठीक है। और show no characteristics of living organisms, ये हमें पता है कि इसके पास कोई ऐसा करेक्टरिस्टिक नहीं है जो बेसिकली एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में होता है। सच एज दो एग्जांपल दे देता हूँ, एक फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकता, दूसरा ये रेस्पिरेशन नहीं कर सकता, ये कुछ भी ऐसा नहीं कर सकता जो एक लिविंग थिंग करती है अदर देन रिप्रोड्यूस, ठीक है। बट स्टिल हम इनको non non living thing consider करते हैं। सिमेट्रिकल इन शेप, आप डायग्राम से देख सकते हो, these are symmetrical in shape, ठीक है। The virus DNA or RNA takes over the protein synthesizing machinery of the host cell which help to make new virus particles. इस तरह से रेप्लिकेट करता है, ठीक है, इस तरह से रिप्रोड्यूस करता है, रेप्लिकेट करता है इनसाइड द होस्ट सेल, ठीक है। एक और बात यहाँ पर इनकाउंटर करनी है आपको कि डीएनए और आरएनए जेनेटिक कोड यहाँ पर मौजूद है, ठीक है, यहाँ पर प्रोटीन मॉलिक्यूल्स। अच्छा, ये जो इस डायग्राम में बेसिकली मैं दिखाता हूँ आपको envelope protein. Envelope protein का मतलब है ये फॉस्फोलिपिड फॉस्फोलिपिड होता है बेसिकली, आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर, ठीक है। इस तरीके के जो डायग्राम है बिल्कुल बाहर, ये कुछ में होता है, कुछ वायरस इसमें, ठीक है। आप वैसे खैर डायग्राम से देख तो सकते हो ऊपर वाली डायग्राम से कि ये ऑलमोस्ट सभी में होता है, ठीक है। तो ये envelope प्रोटीन कहलाता है बेसिकली। और पूरे वायरस में तीन चीज़ें होती हैं, एक डीएनए कोड, एक envelope protein and then capsid, ठीक है। तो इसके अलावा कोई और तीसरी चौथी चीज़, सॉरी चौथी पांचवी चीज़ नहीं है, ठीक है। वायरस को हम डिस्टिंग्विश इस तरह से कर सकते हैं कि आप इसके जो ऊपर देखोगे आपको पता चल जाएगा कि वायरस बिल्कुल इस तरह से दिखता है, इसकी कोई दूसरी तीसरी शेप नहीं है, ठीक है। वाइल बैक्टीरिया में हम जानेंगे कि बैक्टीरिया की लाइक दो हैं शेप, ठीक है, वो अलग है बिल्कुल। तो वायरस अब तक सिर्फ इतना है and I hope that you understand. इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा आपको वायरस के लिए याद करने की ज़रूरत नहीं है। साइज़ याद करना ज़रूरी है, फंक्शन याद करना ज़रूरी है। फंक्शन तो वही है कि सिर्फ रेप्लिकेट करता है, बच्चों वाला है, ठीक है। तो that's all. Structure याद करने की ज़रूरत है, वो आपसे स्ट्रक्चर बनाने का कह सकते हैं। प्लस आपको एक और चीज़ देखनी है कि इसका जो प्रोटीन कोट है, सॉरी प्रोटीन कोट के ऊपर जो envelope प्रोटीन है यहाँ पर लगा हुआ, ये किस तरह से होस्ट सेल के अंदर जाता है। पास पर करो, पी टू के पास पर सॉल्व करो, आपको पता चलेगा कि उसमें आपको जो कहते हैं हम एंडोसाइटोसिस किस तरह ये सेल के अंदर आता है, तो वो चीज़ थोड़ा इंपॉर्टेंट है समझना कि होस्ट सेल का Cell Surface Membrane से इससे क्या लेन देन है, वो हम चैप्टर फोर में भी थोड़ा डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो that's all and I hope that you understand this video. तो अब हम नेक्स्ट पार्ट की तरफ बढ़ेंगे, so till that stay tuned.